खायो लोको एक अच्छी मालगाडी लोको सामान लेकर जा रहा है वाँ, कितना अच्छा दिन है ये कौन है? चल कर देखता हूँ अरे वाँ, ये कितनी लंबी मालगाडी है ये तो खत्म ही नहीं हो रही है वाँ, टूनी सर, हाई, गुड मॉर्निंग हाई लोको, कैसे हो? कमाल की बात है कि आप इतने सारे डब्बे खीच लेते हैं सर अरे ये तो कुछ भी नहीं है मैं भी आपकी जितने ही मालगी खीचना चाहता हूँ सर जल्दी ही तुम भी मालगी के लंबी लाइन खीचोगे आप सच कह रहे हैं बाद में मिलते हैं लोको बाई काम करने के बाद लोको वापस शहर लोट रहा है बहुत काम है हाई सेटर हाई स्वागे थे तुमारा थैंक्स तुमारे पास इतनी माल भोग्या क्यों है मिस्टर हर्ब ने तयार रखने के लिए कहा है बहुत सारा सामान ले जाना है वाव इतनी सारी बोगिया एक साथ कौन खीचेगा इन है इस बात का मुझे तो नहीं पता तुम्हें क्या लगता है वो मुझे भेजेंगे चू चू टाउन की सबसे ताकतवर माल गाड़ी इतना भी मत बनो लोगों को भी भेजा जा सकता है मैं? मजाक मत करो सेंटर मैं मजाक नहीं कर रहाए पताना ही उन माल बोगियों को कल कौन लेकर जाएगा काश मुझे मौका मिल जाए लोको ने सपना देखा कि वो डिबों की कभी खत्मना होने वाली लाइन लेकर जा रहा है लोई टायो खड़ा है टायो हेलो लोको हलो वाव कितने सारे टपे सबसे ज्यादा डिपे खींच कर ले जाने वाली एक माल गाड़ी आज कल चर्चा में है डिपो की इतनी लंबी लाइन देखकर सब हैरान है लोको तुम सकते अच्छे हो लोको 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 मैं सपना देख रहा था लोको क्या तुम जाग गए जी मिस्टर हाब तुम जल्दी से मेरे पास आ जाओ जी सर कहीं मुझे मुझे पता था मैं ही आऊंगा है हेलो दोस्तों हेलो लोको तुम सब यहां क्या कर रहे हो मिस्टर हाब ने मुझे बुलाया है शायद वो चाहते हैं के सारे डिपे लेकर मैं ही जाओ सारी डिपे मिस्टर हब ने बढ़नी और मुझे भी बुलाया है तुम्हे किसी और काम के लिए बुलाया होगा पता नहीं क्या बात है अच्छा आ गए तुम सब मैंने तुम सब को एक साथ काम करने के लिए बुलाया है एक साथ काम बुल्कुल ठीक माल बोगिया ज्यादा है तुम चारों मिलकर उन्हें एक साथ खींचोगे क्या? सामान इता ज्यादा है कि ले जाने के लिए कई मालगाडियों को जाना पड़ेगा ओ अच्छा? इसमें तो बहुत मज़ा आएगा जल्दी करो, ज्यादा समय नहीं है जल्दी चले जाओ जी सर मैं अकेले जाना चाहता था मैं पहली बार एक साथ सामान खीचूँगा मैं तो बहुत ही खुश हूँ मैं भी माल बोगी लगवाने के लिए छोटी रेल गारियां डीपो पहुँच गई तो लाइन में सबसे आगे किसको होना चाहिए? मुझे और किसको मैं ही आगे रहूँगा क्योंकि मैं ताकतवर हूँ बिल्कुल नहीं मेरे जैसी बहादुर रेल को ही आगे होना चाहिए नहीं मैं ही आगे रहूँगा सुनो तुम दोनों आपस में जगड़ो मत इस समस्या को कैसे सुलजाओं? आइडिया सुनो दोस्तों, क्यों नहीं बारी-बारी से कर ले? क्या? पहले जाते हुए मैंनी आगे चले क्योंकि वो रास्ता अच्छे से जानता है और वापस आते हुए डीजल आगे चले ठीक, आइडिया अच्छा है वाकई अच्छा आइडिया है आरे छोड़ो टिटी पो, टिटी पो बहुत मज़ा आ रहा है हाँ, मज़ा ही आ गया साथ में मिलकर काम करने का मज़ा ही अलग है मुझे तो कोई मज़ा वजा नहीं आ रहा है इसमें डीजल का मूड अभी भराब है आइडिया उसे मस्ती भरे गानी गाना पसंद है सुनो दोस्तों, हम सब मिलकर गाना गाते है मैं नहीं गाना चाहता खुदी गालो तुम लोग अरे गाउना, देखना इसमें बहुत मज़ा आएगा अअअअअअअअअअ अपना दाया हाथ रखो दोस्त के दाया कंदे पर अपना भाया हाथ रखो दोस्त के बाया कंदे पर एक को तिन चाहर रिद्व लोग और चलते जाओ चुचुचचे है अच्छा खे आओ आओ, हाथ मिलाओ, और मिलकर चते जाओ, हम सब हैं, छोटी-छोटी वे. ओ, डीजल, तुम तो गाना नहीं चाहते थे. आँ, क्योंकि ये गाना मुझे बहुत पसंद है, इसलिए. सच में? सुनो, दोस्तों, एक बार और गाने को तयार हो, साब. मैंनी, पहुंचने में कितना वक्त लगेगा? ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, बर्णी. ठेक है, बर्णी, तुम ठीक तो हो ना? हाँ, बर्णी बहुत ठक गया है, उसकी मदद कैसे करूँ? आइडिया, सुनो, मैंनी, यहां से दाई तरफ चलो. हाँ, लेकिन क्यों, वो रास्ता तो बहुत ही लंबा पड़ेगा. वहाँ एक जगा है, जो मुझे देखनी है, मुझे बहुत अच्छा लगेगा. ओ, ठीक है, क्यों नहीं? लंबे रास्ते से जा रहे हैं, लेकिन मैं तो अभी से ठक गया हूँ. ठीक है, ताई तरफ से चलते हैं. चलो, चले. बर्णी, बराबर में देखो. बराबर में? वाव, कितना सुन्दर है. इन फूलों ने मुझे में ताकत भर दी है. अच्छा, तो लोको, तुम यहां से बर्णी की वज़े से निकलना चाहते थे. क्या ये बात सच है, लोको? मैं समझ गया था तुम ठक गये हो, तो मुझे लगा तुम्हें ये सब देखकर अच्छा लगेगा. शुक्रिया, लोको. तुमने मेरे बारे में इतना सोचा? कोई बात नहीं. जोश से भरपूर, छोटी रेल गाडियां चलती रहें. यहां तो खुले मैदान है. क्या, भेड़ दिखेंगी? अरे मैनी, तब ही तो मैं कह रहा था कि मुझे सब से आगे रहने दो. कुछ नहीं होगा, क्योंकि हम तीनों तुमारे साथ हैं. उम्मीद करता हूँ. घबराओ मत. यह आगे कौन है? यहां, इतनी सारी भेड़, मैं आगे नहीं जा पाऊँगा, डर रहा हूँ. तुम अचानक रुकोगे, तो हम सब के सब गिर जाएंगे. लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा है. आइडिया, इन भेड़ों को दूर भगा देते हैं, अपने हॉन एक साथ बजा कर. और बजाओ, साही कहा, कोशिश करते हैं, चलो. तैयार, चलो, बजाओ. काम बन गया, शुक्रिया लोको. कोई बात नहीं. छोटी रेल गाडियां बंदरगाह पहुंच गई. हाई ब्रीनी, हम सामाल लेने आए हैं. हालो, वाउ, माल बोग्यों के इतनी लंबी लाइन लाए हो, कमाल कर दिया तुमने. ठीक है, लोडिंग के लिए तयार हो जाओ सब. तयार है. ये रखा, ये रखा, ये रखा, ये रखा, ये रखा, ये रखा, ये रखा. आखरी अब तुम जा सकते हो शुक्रिया क्रेने अब डीजल की बारी है आगे चलने की हाँ ठीक है डीजल अब तुम आगे आओ असल में मुझे लगता है कि लोको को आगे चलना चाहिए अब क्या अगर लोको नहीं होता तो हम यहां तक पहुंची नहीं पाते लोको को पता था कि मेरा मूठ खराब है तो उसने गाना गाने के लिए कहा हां इसने लंबा रास्ता लेने को कहा क्योंकि मुझे फूल पसंद है और लोको की वज़े से हम लोग दुरभटना से बच गए जैसा डीजल ने कहा लोको को आगे चलना चाहिए हम सब को यह दखता है हम सब को पूटी मालकाडियां आगे बढ़ रही है ओ इतनी लंबी मालकाड़ी पता नहीं कौन है यह तो बहुत सारी माल बोगी है वह वह विश्वास नहीं हो तो तुम इतना समान खीच रहे हो तुम सब कमाल के हो क्योंकि हम साथ मिलकर काम कर रहा है इसलिए कोई परिशारी नहीं है ना दोस्तों बिलको ठीक हेलो बच्चों कैसे हो हेलो टूटी सेर लोको तुम्हें सबसे आगे देखकर अच्छा लगा तुम कमाल के हो ठीक कहा लोको तो कमाल का है नहीं कहा था एक दिन तुम भी ज्यादा माल बोग्यां खीचों गया है ना बहुत बढ़िया बच्चे चलो फिर मिलते हैं बाई वाँ मेरा सपना सच हो गया अपने दोस्तों के साथ मिलकर काम करके लोको बहुत खुश था अभी बहुत कुछ करना है लोको टीटीपो और टायो एक खेली हुई सुभार और ये जा रहा है टीटीपो ये तो टायो है ही ही टायो टीटीपो हेलो ही ही हेलो हेलो तीज रफ्तार थी काश में रुक कर बाती कर पाता क्या करें टीटीपो मैं हूं हाई टायो हम फिर मिलकर अच्छा लग रहा है हां बहुत अच्छा मन करता है हम ज्यादा टायम बिता पाएं हाँ मेरा भी टीटी पो कल तुम्हारी ड्यूटी है नहीं कल मेरी छुटी है सच में ये तो अच्छा हुआ कल मेरी भी छुटी है कल घूमने समुद्र के किनारे चले हम वाँ ठीक है ठीक है तो कल गराज के पास वाले स्टेशन पर मिलते हैं ठीक है वही मिलेंग अगले दिन की सुभाः टीटी पो स्टेशन पर पहुंच गया डोप अब अभी तक यह नहीं आया हुँँ पार्किंग लोट में खड़ा हुआ हुँँ मैं इहां हुँ तुम यहां हो लेकिन दिखाई नहीं दे रहे मैं पार्किंग लॉट में खड़ा हुआ हुँ पार्किंग लॉट? बिल्डिंग की वज़े से उसे नहीं देख बा रहा हमी शायद अलग-अलग जाना पड़ेगा वहाँ पर खीक है, क्या तुम मुझे समूत्रे के किनारे मिलोगे? जा, समझ नहीं आया क्या, तुम मुझे समूत्रे के किनारे पर मिलोगे? क्यों इतना चला रहे हो तुम मैं तो बस स्टेशन के बाहर खड़े अपने दोस्त से बात कर रहा था लेकिन तुमने सब को परिशान कर दिया मुझे माफ कर दू शायद उसने समुद्र के किनारे मिलने को कहा है तो फिर चलो मैं वही चलता हूँ टायो समुद्र के किनारे जा रहा है ओ वो रहा ठीटीपो शायद टायो वहां पहुंच भी गया होगा यह तो टायो है टायो मेरे लिए रुको हाई टीटीपो वहां पहुंचने के बार तुम क्या करोगे अ हाँ यह बोलो हम क्या करेंगे चायो टीटीपो सोचाता वहां इकठे जाएंगे अकेले अकेले नहीं लेकिन उमीद है जब समुद्र के किनारे पहुंच जाएंगे तो मोज मस्ती करेंगे मैं तो चला अरे रुको तो मुझे पकड़ के देखाओ लोग पकड़ लिया टीटीपो पहांच गया टायो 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 टीटीपो मैं यहां हूँ तुम वहां हो टायो हां समुद्र के किनारे यही सड़क सबसे करीब है टीटीपो क्या हम इतनी दूर से यहां आयो और साथ में खेल भी नहीं सकते हां एक तरीका है मैं कुशिश करता हूँ पास आने की लेकिन कैसे टायो यह मुझ पर छोड़ दो तुम टायो ध्यान से घबराओ नहीं मैं बस पहुचने ही वाला हूँ उटायो मैं बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ अरे नहीं अब क्या करें चिचीपो चिचीपो तुम बाहर आ गए शुक्रिया टोटो कोई बात नहीं चायो क्या तुम ठीक हो हां मैं ठीक हूँ लेकिन लगता है मुझे गैराज पर की लिए जाना पड़ेगा हां ध्यान से जाना टायो ठीक है तुअब चलते हैं ओ रृपकर मेरी वजह से चोट लग गई तीटिभी हाँ ती याद है आज राथ तुम्हारी जान्च होनी है हां मुझे याद है ठीक है राथ को मिलते हैं टीटीपो जांच के लिए टीओ के पास पहुंच गया है लो टीओ मैं पहुंच गया टीटीपो सही वक्त पर आये तुम हाँ क्या हुआ तुम ठीक हो ना तुम थुड़े परिशान लग रहे हो हाँ हूँ मैं आज टायों के साथ समुत्र के किदारे गूमने कया था लेकिन ट टीटीपो ने टीओ को वो सब बताया जो उसके साथ हुआ था खेल भी नहीं पाए इसलिए परिशान हो तुम हाँ मुझे पता है तुम और टायों साथ में कैसे खेल सकते हो सच में टीओ तो बताओ न तुम कल दो पहर को यहां आ जाना और मैं तुम्हें बता दूँगा वाँ मज़ा आ जाएगा अगले दिन टीटीपो फिर से प्रोडक्शन प्लांट में आ गया टीओ टीओ टीटीपो अंदर आ जाओ हेलो तुम यहां पर हाई टायों क्या आप तुम ठीक हो हाँ हैना ने मुझे चुटकियों में ठीक कर दिया लेकिन ध्यान रखो कि हमेशा सिर्फ सड़क पर ही चलो ह मैं बहुत खुश हूँ ठीक है दोस्तों टीटीपो टायो तुम बाहर घूमने के लिए तैयार हो हाँ लेकिन टीओ हम एक साथ कैसे जा सकते हैं मैंने कहा था ना एक तरीका है वो तरीका है इसके साथ टीओ वो तो बस एक माल गाड़ी है यह कोई आम माल गाड़ी नहीं है मैंने इसमें कुछ खास बदलाव किये हैं आओ ठीटीपो इसे साथ जोड़ लो ठीक है धीरे धीरे बढ़िया इसे तो जोड़ लिया लेकिन टीओ तुम्हें विश्वास है टायो और मैं एक साथ गूमने जा सकते हैं हाँ हाँ बिलकुल क्या बाद टीओ टायो इस पर चड़ जाओ ठीक है अभी चड़ जाता हूँ वाव मैं तो इस पे से अब गिरने वाला भी नहीं हूँ अब हम जुड़ चुके हैं इसलिए एक साथ चाह सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया टीओ कोई बात नहीं क्या तुम तयार हो टायो हाँ बिलकल तयार हूँ मज़े करना दोस्तों ठीक है चलो चलते हैं फिर मिलेंगे टीओ बाई टीची पो और टायो एक साथ समुद्र के किनारे जा रहे हैं समुद्र कितना अच्छा है हां और हवा भी सोहानी है यहां की एक साथ यहां आकर मज़ा आ गया ओ ओ बदेखो टायो वहाँ सीगल है वाव देखो वो एक ही लाइन मोर रही है तो अपना दायना हाथ रखो दोस्त के दायने कंदे पर और बाया आइं हाथ एक दूचे का हाथ थामो, तो आओ जल्दी जल्दी आओ सारे मिलकर हम करें थमाल, छोटी रेल बनाओ, चैक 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 तो आओ जल्दी जल्दी आओ सारे मिलकर हम करें थमाल, सारे मिलकर करें थमाल जी टीटी पो और टायो समुधर के किनारे खोब मज़ए कर रही है हाई दोस्तों ओ चिटीपो तुम ये तुम्हारे पीछे माल भोगी क्यों लगी है तुम्हारे लिए कुछ खास है टाडा हाई दोस्तों मैं हूँ ये तु टायो है टायो वहां क्या कर रहा है टीउ ने खास ये टायो के लिए बनाया है ताके टीटीपो और मैं समुदर के किन कितना अच्छा तरीका है ते टायो सुनो अगली बार खदान पर हम सब साथ जाएंगे खदान मैं तुम्हें वो जबर्दस काम दिखाऊंगा जो मैं करता हूं टायो बहाँ जाने से पहले तुम मेरे साथ पूल देखने चलना माफ करना टायो वादा कट चुका है कि अगली ब मुद्र के किना रे जाएगा तुम मेरे साथ चलोगे है ना चूटी डील गाड़ियों ने चूचू टाउन में टायों के साथ खेरते हुए बहुत मज़े किये डीजिल का खजाना यह आवाज कैसी है ओ छोडी ट्रेंस फिल्म देख रही है यहां से शायद गार्ड़न एक सबको बचा कर ले जाएगा अब तुम सुरक्षित हो दोस्त अगला दिन शुरू हो चुका है डीजल हमेशा की तरह मेहनत से काम कर रहा है जल्दी से काम खत्म हो जाए तो मैं गार्डियन एक्स की मूवी देखू एक मेरे प्रुक्य है कैसे हैं गार्डियन एक्स यहां विश्वास नहीं होता कि आप मेरे सामने हूँ तुम्हें रोकने के लिए माफे चाहूंगा कोई बात नहीं मुझे हीरो स्टुग्यो जाना है तुम्हें पता है कि कहा है हां पता है सीधे चोराहे पर जाएए फिर दाहिने मुडी और सीध कर रहे हैं यह जरूर सपना है हाँ बहुत मजाख्या हो तुम्हारा नाम क्या है चोटी ट्रेंड डीजल है हम बहुत बहुत शुक्रिया डीजल एट मिनेट वह मुझे एक काम है आपसे काम अपना काम पूरा करने के बाद डीजल वापस चूचू टाउन जा रहा है यह तो टीटी पो है टीटी पो कैसे हो दोस्त हेलो जरा मुझे देखो क्या मुझे में कुछ अलग दिखाई दे रहा है तुम्हारे चेहरे पर दूल है उससे लगता है तुमने कोईला कीचा दूल को छोड़ो जरा मेरी साइट में तो देखो साइट यह तो गाडियन एक्स का आटोग्राफ है यह तुम्हें कैसे मिला मैंने उसे रास्ता पताया और उसने मुझे आटोग्राफ दिया वाँ तु मैं कभी नहीं नहाँगा यह मेरा सबसे बड़ा खसाना है मैं जल्दी जाकर सब दिखाना चाहता हूं लेकिन डीजल मैं तुमसे बाद में मिलता हूं लेकिन काम पर तो उसे साफ सुत्रा ही चाना पड़ेगा डीजल ने अपने हर दोस्त को गाडियन एक्स के अगर आज मैं नहीं होता ना तो गाडियन एक शूटिंग पर नहीं पहुंच पाता अच्छा तुमने कमाल कर दिया डीजल उसने थैंक्यू कहते हुए मुझे ऑटोग्राफ दिया यह दिखो मस्त है ना वाँ यह तो साफ वता चल रहा है कि मैं नहाया नहीं हूँ अगर मिस्टर हब ने मुझे ऐसे देख लिया तो तुरंत मुझे नहाने के लिए भेज देंगे डीजल कितनी बार कहा है कि काम पर जाने से पहले नहाया करो अब मैं क्या करूँ मैं सुबह जल्दी उठूँगा और मिस्टर हब से बज़कर निकल जाओंगा कितना समझतार हूँ मैं चूचू शेहर में एक नई सुभा की शुरुवात और डीजल चुक्के से काम के लिए निकल रहा है मैं आवास किये भी ना चाता हूँ चुप चाप चुप चाप तरकीब काम्याब हो गई आज जल्दी आगाई डीजल बिल्कुल तो आज मैं क्या ले जा रहा हूँ आज तुम्हें यहां से खाद के बोरे ले जाने हैं चीक है वाटोग्रेफ तुम्हें पता है क्या क्या मेरे पास कुछ मस्त है देख कर हैरान हो जाओगे तुम बिना बताएं पीछे मत आओ क्या तुम ठीक हो डीजल मैं ठीक हूँ यह बद्बू कैसी आ रही है खाद के कुछ बोरे फट गए है खाद में बहुत बद्बू होती है डीजल तुम काम के बाद नहा लेना पर क्या बिना नहाए मेरा काम नहीं चल सकता आओटोग्राफ यहां इस तरफ खाद आ गई है तुम में से बद्बू आ रही है आज तुम इतने गंदे क्यों हो डीजल माफ कीजिए काम के बाद तुम्हें सीधा नहाने के लिए जाना होगा अब मैं क्या करूँ कितना प्यारा पपी है अरे मेरे उपर नहीं है गंदा पपी मैं नहां भी नहीं सकता हूँ क्या करूँ मैं अब टिटीपो टिटीपो पूरी तरह गंदा होने के बाद डीजल चूचू टाउन पहुंचा हाई दोस्तों हेलो डीजल तुम आटोग्राफ फिर से देखोगे नहीं शुक्रिया अरे पर ये गार्डिन एक्स का ओटोग्राफ है देखो तो सही तुम तूरा तुम से बद्बू आ रही है क्या सच में बद्बू आ रही है हाँ ठीक है फिर मैं नहा ही लेता हूँ बिल्कुल सही फैसला लिया तु टीटी पो और जीनी डीजल को ट्रेन वाश ले गए ठीक है तुम अंदर शाओ टीजल तुम साफ हो जाओ फिर खेलने चलेंगे ठीक है कितनी ट्रेन्स के पास मेरा ओटोग्राफ है सिर्फ तुम्हारे पास डीजल मैं यह नहीं कर सकता हूँ मैं गार्डियन एक्स का ओटोग्राफ नहीं मिटाऊंगा मैं नहीं नहाऊंगा ओ जीजल टीटी पो और जीनी को अपने दोस्त डीजल की बहुत चिंता हो रही है समझ नहीं आता अगर वो नहीं नहाएगा तो पत्पू बढ़ती चाहेगी बिल्कुल ठीक ओ यह चीक रहेगा लगता है आज जरूर बरसात होगी तीटी पो हम डीजल के साथ पिक्निक पर चलते हैं पिक्निक लेकिन आज बरसात होगी वही तो अगर उस पर बरसात हो जाए तो वह अपने आप साफ हो जाएगा वाँ जीनी तुम बहुत समझदार हो चलो अच्छा किया कि मैं नहाया नहीं गार्डिन एक्स का ओटोग्राफ जादा जरूरी है मेरे लिए जीजल देखो मैं नहाने वाला नहीं हूँ हम यहाँ इसलिए नहीं आए डीजल हम पिक्निक पर चलते हैं पिक्निक ठीक रहेगा बढ़िया चोटी रेल गारियां घूमने जा रही है बादल खिरे हुए हैं लगता है आज बारिश होगी ऐसा कुछ नहीं है चिंता मत करो ठीक हाँ वैसे भी हम पहुँचने वाले हैं देखो बारिश हो गई जल्दी से चूचू टाउन चलते हैं लेकिन क्यों क्या तुम्हें बढ़ साथ अच्छी नहीं लग रही है हाँ बिल्कुल मजा आ रहा है मजा रहा है हाँ वैसे मजा आ तो रहा है अरे नहीं गार्डियन एक्स का आटोग्राफ धुलकर मिट रहा है बारिश रुख गई डीजिल तुम्हें अच्छा मैसूस नहीं हो रहा है फिर से साफ होकर मेरा ओटोग्राफ दोस्तों बताओ क्या वो अब भी मुझ पर है नहीं वो धुल गया लेकिन अच्छा ये हुआ कि तुम साफ हो गए और तुम दूल गया तुम दोनों जानते थे कि बारिश होगी और चलाके से मुझे हाल ले आये तुम हम तुम्हारा भला चाहते थे लेकिन तुमने ठीक लएंगिया मेरे साथ जीजिल हमसे बहुत नाराज है दुरा लग रहा है हम किसी तरीके से उसे फिर से और्टोग्राफ नहीं सकते हैं मुझे एक आइडिया आया अगर हम उस्टूडियो में जाए जो डीजल ने बताया था तो हम गार्डियन एक्स से मिल सकते हैं जो हुआ वो बताकर हम फिर से और्टोग्राफ ले लेंगे अच्छा एडिया है तो अभी चलते हैं डीजल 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 चलो बहार आ जाओ क्यों आओ मैं तुम्हारी वज़े से मेरे सबसे कीमती ख़जाना चला गया चीजल हम तुम्हें पछ दिखाना चाहते हैं बाहर नहीं आए तो बाद में पच्छता होगे डीजल अरे बाहर तो आओ टीटीपो मुझे पता है कि तुम गार्डियन एक्स की आवाज नि कार्डियन एक्स क्या हाल है दोस्त फिर मिल गए हम जानता हूं मैं नकले अच्छी करता हूं लेकिन इतनी अच्छी भी नहीं हुआ हुआ डीजल सुना मेरा ओटोग्राफ मिट गया है वो मेरा अनमोल ख़जाना था अरे इतना परिशान होने की जरोत नहीं है क्योंकि मैं स्पेशल गिफ्ट लाया हूं तुम्हारे लिए येलो उम्मीद है ये तुम्हारे पास जादा वक्त तक रहेगा गार्डियन एक्स बहुत बहुत शुक्रिया मुझे शुक्रिया मत कहूं शुक्रिया तुम्हे अपने दोस्तों का करना चाहिए दोस्तों का तुम्हारे दो नहीं था हम खुश हैं कि तुम खुश हो डीजल तो यहां आने के लिए शुक्रिया गार्डियन एक्स क्या मुझे आटोग्राफ दोगे अपने दोस्तों की वजह से डीजल को एक नया ख़जाना मिला मुबारक हो डीजल मिस्टर हर्ब के लिए मुश्किल भरा दिन एक खुबसूरत सुभा की शुरुवात आज देखते हैं मिस्टर हर्ब क्या काम करते हैं लोको की शुरू होने वाली है ठीक समय पर आएं लोको हाई मिस्टर हर्ब गुड मॉर्निंग आज का तुम्हारा दिन अच्छा बीते लोको शुक्रिया लॉटकर आपसे मिलता हूं बाई यह तो बंदरगा जा रहा है ओ घलट डिपे लोको तुम घलट डिपे ले जा रहे हो लोको मेरी आवास नहीं सुन पाया कर दो निकल जाए अरे नहीं मेरी चाहे यह यह क्या हो गया करों पहले मुझे लोको से बात करनी चाहिए लोको लोको ला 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 ऐसा लगा मैंने कोई आवास सुनी अभी कान बज रहे होंगे लोको, लोको ये क्या, शायद मेरा माईख खराब हो गया हेलो मिस्टर हर्ब कौन आया है, टीटी पो, क्या बात है क्योंकि आज हमारी छुट्टी है, डीजल जीनी और मैं बाहर घूमने जा रहे है घूमने? ठीक है, जाओ माच करो, मुझे जाना होगा बाही, मिस्टर हूब आज अजीब हरकते कर रहे है चल्दे चलूँ मिस्टर हूब, क्या आप ठीक है? कंट्रोल सेंटर का रेडियो खराब हो गया है, इसलिए मैं बहुत परिशान हूँ क्या रेडियो? इसका मतलब बाहर काम करने वाली रेल से बात नहीं कर पाएंगे बिल्कुल ठीक, मैं लोको को बताना चाहता था कि वो घल्ट डिब्बे ले जा रहा है, लेकिन बता नहीं पाया ओ, क्यों ना मैं लोको को माल बूगी पहुँचा दू? लेकिन तुम तो घूमने जा रहे हो ना? मैं कभी और चला जाओंगा, आज यहीं रुक कर आपकी मदद करूँगा ठीक है, थैंक्यू टीटीपो जी डीजल और जीनी को बता दू, मैं उनके साथ नहीं जा सकता रेडियो सिस्टम खराब हो गया है क्या सच में? बहुत बुरा हुआ मैंने सोचा है, आज मैं मिस्टर हर्ब की मदद करूँगा तुम दोनों मेरे बिना चले जाओ ठीक है तो ठीक है फिर ठीक है, बात में मिलते हैं ठीक है टीसल, तुम भी मिस्टर हर्ब की मदद करना चाहते हो? ठीक है, चलो चलते हैं फिर मिस्टर हब बोलो क्या बात है चीचीपो ने बताया क्या हुआ हमने सुना आपका रेडियो खराब हो गया ठीक सुना ठीक होने में समय लगेगा बड़ी मुश्किल है क्या हम भी आपकी मदद कर सकते हैं अभी अभी मुझे खबर मिली है कि सिंग सिंग चुराहे की बीच में खराब हो गई है वो चल नहीं पा रही मुसीबत ये है कि फिक्स और लिफ्ट कहीं और हैं और सिंग सिंग की मदद के लिए नहीं पहुँच सकते इसलिए परेशान हूँ चिंता छोड़िये मैं सिंग सिंग को खीच कर प्रडक्शन प्लांट ले जाओंगी तुम ये कर दोगी जरूर मैं जल्दी वापस आती हूँ ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर हब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ मैं भी मदद करना चाहता हूँ यहीं इंतिजार करो डीजल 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 जी मैनी और बढ़नी बंदरगाह में हैं क्या तुम उन्हें कुछ माल बोगी पहुँचा दोगे जरूर समझे काम होगे आपका जैसे ही लोको काम पर पहुचा उसे पता चला कि वो गरत माल बोगी ले आया है लोको हम इन बोग्यों में सामान नहीं रख सकते आप मुझे थोड़ा सा वक दीजिए प्लीज मैं अभी मिस्टर हब से बात करता हूँ ठीक है मिस्टर हब सुनिए मिस्टर हब मिस्टर हब वो जवाब क्यू नहीं दे रहा है अब लोको ओ लोको टिटीपो मैं तुम्हारे लिए ठीक माल बोगी ले आया सच मैं आप शुक्रिया तुम्हें किसने बताया कि मुझे चाहिए मुझे मिस्टर हब ने बताया उन्होंने बताया मैंना उन्हें फोन किया, वो जवाब क्यों नहीं दे रहे कंट्रोल सेंटर का रेडियो खराब हो गया इसलिए मैं उनकी मदद कर रहा हूँ उनकी मदद? जब मेरा काम पूरा हो जाएगा तो मैं भी उनकी मदद करूँगा हाँ, ये अच्छा रहेगा सिंग सिंग को अपने साथ जोड़कर जीनी उसे ठीक कराने ले जा रही है सच में? हाँ, रेडियो खराब है मिस्टर होब टिक से बात नहीं कर पा रहे थे तो मैं आ गई तो मैं भी मदद करूँगी चेक अप के बाद में सीधा मिस्टर होब के पास जाऊँगी अच्छी बात है डीजल मैंनी और बर्नी के लिए माल बोगियां लेकर बंदर का पहुँच गया है मैंनी और बर्नी को देखा है क्या शायद मैंने उन्हें शहर वापिस जाते देखा है शहर चले गए हमने एक दूसरे को देखा नहीं होगा बहुत बुरा हुआ चूचू शहर में सारी गलबल मेरी वज़े से हुई है मैं ऐसा नहीं होने दूँगा मैं सब ठीक कर दूँगा मैनी और बर्नी का सामान डीजल लेकर जा रहा है मिस्टर हर्ब ओ ठीयो देरी के लिए माफी कोई बात नहीं लगता है से ठीक करने में थोड़ा वक्त लगेगा कोई दिक्कत तो नहीं अब तक तो सब ठीक ही चल रहा है चोटी रेल गाड़ियां मदद कर रही है यह तो अच्छा है पट्री पर चट्टाने गिर गई है और एरिक इसी रूट पर गया है अगर उससे जल्दी नहीं बता पाया तो हाथसा हो सकता है हाथसा इसे टाल नहीं सकते मुझे खुद जाकर उसे बताना होगा ठीक है मैं ठीक कर दूंगा मैं तुम्हारा स्कूटर ले जाओं मेरा स्कूटर थैंक्स एरिक को हाथसे से बचाने के लिए मिस्टर हर्ब तीजी से जा रहे है थोड़ा सा और आगे जाना है एरिक एरिक हां यह स्कूटर की रफ़तार क्यों कम हो गई यह क्या पेट्रोल खत्म हो गया क्या रुको एरिक इस रूट पर खत्रा है एरिक कितना अच्छा मौसम है एरिक मिस्टर हर्ब क्या कोई दिक्कत है एरिक के रास्ते पर चट्ठाने गिरी हुई है मुझे और सो रोकना है क्या तुम मुझे ले चलोगे क्यों रही जल्दी बैठी आप एरिक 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 लगता है इतनी दूर से एरिक तक आवाज दही पहुच रहे और हम क्या कर सकते हैं थुल जल्री चलो खोशिश करती हो उसके नजदी पहुचने की एरिक मैं क्या करूँ स्टेशन आ गया एरिक अब अगले स्टेशन की तरफ चल रहे हैं हम रुको रुक जाओ एरिक मिस्टर हर्ब आप यहां क्या कर रहे हैं मैं तुम्हें कुछ बताने आया हूँ अगले स्टेशन के रास्ते में पट्री पर कुछ बड़ी बड़ी चट्टाने गिर गई है इसलिए तुम्हें दूसरे रास्ते से जाना होगा बताने के लिए शुक्रिया लेकिन मिस्टर हर्ब आप इतनी दूर क्यों आये आप ये तो मुझे रेडियो पर भी बता सकते थे ये मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा एरेक यात्री तुम्हारा इंतिजार कर रहे हैं तुम्हें अब जाना चाहिए ठीक है शहर आकर मिलूगा ठीक है शुक्र है मिस्टर हर्ब के छोटे साथ ही वापस शहर आ रही है जीनी, डीजिल, चीचीपो बाहर जाकर खुब मस्ती की तुमने हमने सोचा कि हम भी नहीं जाएंगे यहीं रुक कर मिस्टर हर्ब की मदद की अच्छा किया मुझे पता नहीं था मिस्टर हर्ब के पास इतनी सारी जिम्मेदारिया है मुझे भी नहीं पता था हैरानी की बात है कि वो इतने सारे काम हर रोज अकेले करते हैं सच में टीटी भो, जीनी, डीजिल ओ, मिस्टर हर्ब क्या रेडियो ठीक हो गया हाँ, ठीक हो गया ये तो बहुत अच्छा हुआ सुनो, तुम सब का शुक्रिया तुम्हारी वज़े से मैं अपना काम कर पाया तुम सबने आज मेरी बड़ी मदद की मैंने हमेशा तुम्हें छोटा बच्चा समझा लेकिन आज नहीं आपने कमाल का काम किया जब भी आपको मदद चाहिए हो हमें बता तीजे मिस्टर हर्ब आप विश्वास कर सकते हैं हमेशा हाजिर रहेंगे आपके तीन चैतान ठीक है छोटी रेलगाडियां पूरा दिन मिस्टर हर्ब की मदद करने में लगी रही तुम सबने बहुत अच्छा किया शाबाश फिक्स और लिफ्ट संगीत मुकाबले में फिक्स और लिफ्ट मस्ती में गा रहे हैं चोड़ चोड़ शेहर और भीड भार कभी आया पुल और कभी पहाड फिर आया जंगल और चिड़िया गाई कैसे हो तोस्तों मुकाबले की तयारी कर रहे हो कुछी तुनों बाद है बस चिंता मत करो दोस्तों तुम्हें जरूर पहला इनाम मिलेगा ठीक कहा पूरी दुनिया में फिक्स सबसे अच्छा रैप करता है शुक्रिया डीजल और शहर में ऐसा कोई नहीं है जो लिफ्ट से अच्छा गा सके कहीं हमसे कुछ गड़बड हो गई तो तुम शर्मिंदा हो जाओगे ऐसा कभी नहीं होगा तुम भी यह जानते हो हम तुमारा हासला बढ़ाएंगे शुक्रिया हम पूरी कोशिश करेंगे ठीक है अब हम काम पर चलते हैं बिलते हैं बाइब सबको मेरा राप पसंद आता है डीजल को भी अच्छा लगता है और मैं सबसे अच्छा गाता हूं टीटीपो ने तारीफ की मेरी हां संगीत में गाना सबसे जरूरी होता है प्रेंदिंग भी उतनी जरूरी है जितना की गाना हां लगता है तुम जल रहे हो मुझ से अरे ये क्या दोनों के बीच में बात बिगरती जा रही है अगले दिन फिक्स और लिफ्ट ने प्रैटिस शुरू की जंगल में कुकी कोयल मैं हूं फिक्स नहीं हूं कोई लूकल सुरू फेक्स क्यों ना आज मिलकर प्रैक्टिस करें हम हैं तुम बहुत बहुत जल्दी शुरू कर रहे हो मेरा रैप खत नहीं हुआ प्र तुमने रैपिंग पहले शुरू कर दी मेरा गाना भी क्या टीटी पो ने तुम्हारी तारीफ क्या कर दी है तुम तो हवा में ही उड़ने लगे हो और डीजल ने तुम्हारी क्या तारीफ कर दी तुम भी हवा में उड़ने लगे हो कुछ भी मत बोलो कोई परिशानी है तुम तोनों लड़ रहे हो मेरा गाना खत्म होने से पहले ह कूद पढ़ता है कैसी बात कर रहे हो तुमने मेरे रैप के भीच में गाया पेचारा इसे लगता है इसकी रैपिंग ही इस अच्छी है ज communism मेरे सर्य चिंदा मत करो मैं सब सिखांगा खेंगा अच्छा धिक है डीजल तुम मेरे सब गाओगे मैं गाऊंगा रापिंग मैं समहालूंगा और तुम गालेड़ा नगा सकता तुम चिंता मत करो मैं तुम्हें सिखा दूँगा चाहाओ झालो भी ठीक है चलो फिर तीडिपो चलो हम भी प्राक्टेस करें मुझे नहीं लगता मैं यह कर पाऊंगा रे कर लो सही था ना इसमें फीलिंग नहीं है तुम्हें इसमें और फील डालनी होगी जैसे लिफ्ट आता है चलो फिर से कोशिश करते हैं चलो छोड़ चले शहर और भीडबाड कभी आए पुल और कभी आए पहार रुप जाओ ताल बिल्कुल ठीक नहीं है ताल हाँ छोड़ चले शहर और भीडबाड ये है ताल छोड़ चले शहर और भीडबीड ठीक है भीडबीड मत बोलो भीडबाड बोलो माफ करना छोड़ चले शहर और भीडबाड कभी आए पुल और कभी आए पहार इसके बाद क्या था ओ हाँ फिर आए जंगल फेक्स के मुगाबले तो ये जीरो है अब कैसा लगा मैंने अच्छा गाया ना ठीक ठाक था बस अभी तुम्हें और प्रैक्टिस की ज़रूरत है छोड़ चले शहर और भीडबाड कभी आए पोल और कभी पहाड मेरा गला, गागा के मेरा गला तो क्या मेरा भी मैं ठाक या हूँ, फेक्स ने पूरा दिन प्रैक्टिस करवाया लिफ्ट ने भी, बार-बार कह रहा था मेरी ताल ठीक नहीं है हमारी हालत खराब करने के बजाओं दोनों को साथ में गाना चाहिए ना सही कहा मेरे पास एक बहुत बढ़िया आइडिया है कैसा आइडिया अगले दिन की शुरुवात फेक्स, लेफ, सुनो दोस्तो तुम लोग यहाँ पर हो यही है तुम्हें मुझसे क्या काम पढ़ गया इतनी सुभा पता नहीं क्यों पर टीटी पो चल नहीं पा रहा है चल नहीं पा रहा टीटी पो की तब्या ठीक नहीं है हाँ मुझे लगता ऐसा तुम्हें जाकर उसकी मदद करनी होगी उन्हें अब तक आ जाना चाहिए था वो रहा है टीटी पो समझ नहीं आ रहा मेरे पहिये बिल्कुल नहीं चल रहे लगता है टी उसे जांच करवानी पड़ेगी टी टी पो और डीजल क्या करना चाहते हैं सुनों फेक्स लिफ्ट क्या मेरी तब्यद बिल्कुल ठीक नहीं है लेकिन अगर तुम दोनों गाओगे तो मुझ अच्छा लगेगा हम गाना काएं माफ करना दोस्त हम फिर कभी गाएंगे फिर कभी जैसा आमने सोचा था वैसा नहीं हो रहा है हाई टी ओ हाई दोस्तों कैसे हो क्या चल रहा है टी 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 पो की तब या ठीक नहीं है अच्छा टी टी पो बताओ क्या परिशानी है अब रुको टीयो एक मिनट रुको टीसल अब क्या करें हमें हमें निकल लेना चाहिए अब चल पा रहा हूं टीटी दोस्तों क्या टीयो ना पेगार गया इन दोनों को आचाना क्या हुआ तिटीपो तिटीपो आखिरकार म्यूजिक कॉम्पेटिशन का दिन आ गया सबी को हलो स्वागत है संगीत के इस महा संग्राब में आएक आरकर शरू करें सबसे पहले एक जबरदस्ट जोडी आ रहे है स्पीड और शाइन सब को हलो वा ने को क्योट यह शीज़bok सस्पन आखिए पर क्यूज बने मुसकिल होती है जब और फेको जाता है चलो मेरे पिची चलो one 2 3 और अब आ रहे हैं ओ फिक्स और डीजल फिक्स और छोड़ी निफ्ट होना चाहिए था ना लेकिन डीजल है डीजल अच्छे से गाना ठीक है हाँ हाँ चोड़ चले शहर और फीरवार कभी आफूर और कभी महार डीजल गा रहा है पिक्स, मुझसे नहीं हो सकता आप ये नहीं, डीजल इनकी परफॉर्मेंस शुरू होते ही खत्मा हो गई हाँ, अफसोस की बात है मैं इससे अच्छा करना चाहता था अरे पिक्स अब आ रहे हैं लिफ और टीटीप। क्या, इस पार लिफ्ट और टीटीप। आ रहे हैं टीटीप। तयार हो तो छोड़ चले शहर और भीध भाड, कभी आए पोल और कभी आए पहाड फिर आया जंगल और शेर बोला ची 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 टीटीपो शब्द गलत हो गए क्या शब्द छोड़ चले शहर और करो गए चांदनी में धीगे यह चीद नहीं है इस शांदर परफॉर्मेंस के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और यह थे इस मुकाबले की आखरी परफॉर्मेंस इतनी जल्दी उने मजा कि नहीं आया और यह गलत है मुझे फिक्स और लिफ्ट को ही सुनना है मुझे भी चल्दी स्टेज बराओ फिक्स और लिफ्ट सब्स था सब्सक्राइब इनकर प्रिक्स दीज सहते हैंarbeit पिक्स, उपर पहुँचाओ, सब तुम्हारा इतिजार कर रहे हैं एलेक्ट हे पिक्स मेरे साथ स्टेज पर चलना चाहूँगे हाँ, क्यों नहीं वाँ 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 फिक्स और ये अरे रोब बजा दे रहे हैं करीटी चलो शिरू करें और फिक्स और लिफ्क फिर से एक हो गए हैं दोनों सिर्फ अच्छा गाना नहीं गाते बलकि बहुत अच्छे दोस्त भी हैं बहुत बढ़िया फिक्स और लिफ्ट